हेलो, आप सभी का welcome हमारे प्लेटफॉर्म kashmedicalacademy में। अगर आपने भी यूपी सेट यानी कि paramedical का entrance exam दिया था और रिजल्ट आ चुका है, आपको पता है Counselling चल रही है और आपको कंफ्यूजन है कि आपको government college मिलेगा या नहीं मिलेगा और आपको अपनी Preference List कैसे बनानी है ताकि आपको बेस्ट कॉलेज मिल पाए, क्या बेस्ट कॉलेज मिल पाए, कौन से ऐसे बेस्ट कोर्सेज जिनमें आपको एडमिशन्स लेना चाहिए, किसमें नहीं लेना चाहिए, कितने मार्क्स पर एडमिशन होगा, कितने पर नहीं होगा, कितने नंबर पर आपको प्राइवेट मिलेगा, कितने पे गवर्नमेंट मिलेगा, इन सभी टॉपिक पे हम डिटेल में बात करने वाले हैं। वीडियो बड़ा होगा तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखना, कमेंट पहले मत करना, सबसे पहले वीडियो को पूरा का पूरा देखना। हम हर एक चीज़ डिटेल में डिस्कस करेंगे। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, क्योंकि यूपी paramedical से रिलेटेड जितनी भी वीडियोस आने वाली हैं, आपको जितनी भी इंफॉर्मेशन चाहिए सिर्फ आपको इसी चैनल पर मिलेंगी। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। इससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना। देखो, सबसे पहले मैं बता दूं कि आपको अपनी Preference List कैसे बनानी है, इन टॉपिक्स पे भी हम बात करेंगे। ठीक है, और उसके बाद हम बात करेंगे क्या कितने एक्सपेक्टेड स्कोर पे आपको कौन सा कॉलेज मिल सकता है, कौन सा कॉलेज नहीं मिल सकता है, ये सारी चीज़ें हम बात करेंगे। सबसे पहले हम इस टॉपिक पे बात करेंगे कि कौन सा कोर्स आपके लिए बेस्ट है, क्या आपके लिए बेस्ट है। वैसे तो यूपी paramedical में आपको पता होगा कि 18 कोर्सेज आते हैं। क्या यूपी paramedical मेडिकल कोर्सेज में अठारह कोर्सेज आते हैं। कितने कोर्सेज आते हैं? अठारह कोर्सेज आते हैं। हमने एक सेपरेट वीडियो बना रखा है जिसमें टॉप फाइव paramedical कोर्सेज के बारे में बात की है। अगर आपको जानना है वो टॉप फाइव में paramedical कोर्सेज कौन से हैं तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप जा करके उस वीडियो को देख लो। उसके बाद आप कंफर्म कर पाओगे। देखो, इस वीडियो में भी मैं बता सकता था लेकिन ये वीडियो बहुत ज़्यादा लेंदी हो जाती। ठीक है, अगर आपको कन्फ्यूजन है आपको किस कोर्स में जाना चाहिए किस कोर्स में नहीं जाना चाहिए तो उस वीडियो को आप ज़रूर देख लो। क्या उस वीडियो को आप ज़रूर देख लो। ठीक है, तो सबसे पहले क्या, सबसे पहले हम ये बात करेंगे कि अगर आपके मार्क्स अच्छे आए हैं, क्या अच्छे, और आपको government college चाहिए है तो कितने नंबर वालों को government college गारंटी है, बहुत अच्छा मनचाहा कोर्स मिल जाएगा। वैसे अगर हम कोर्स की बात करें, जैसे बहुत सारे बच्चे होंगे वो बोलेंगे सर हम फर्स्ट प्रायोरिटी पे कौन से कोर्स को रखें, क्या हम फर्स्ट प्रायोरिटी पे कौन से कोर्स को रखें। तो देखो, इस केस में आप मेरे अकॉर्डिंग बी एम एल टी रख सकते हो, क्या बी एम एल टी रख सकते हो, ओ टी रख सकते हो। देखो, सबसे पहले हम ये बात करेंगे कि भैया आपको पता कैसे चलेगा कौन से कॉलेज में कौन सा कोर्स अवेलेबल है, क्या कौन से कोर्स में कौन सा अवेलेबल है। जैसे कि अगर मान लो आप आ, किसी कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं, क्या किसी कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं और आपको नहीं पता है कि उस कॉलेज में, उस मेडिकल यूनिवर्सिटी में आपके पसंदीदा कोर्स है या नहीं, वो चीज़ आप कैसे चेक कर पाओगे। सिंपली आपको कुछ नहीं करना है, आपको क्या करना है, abvmu की ही वेबसाइट पर चले जाना है जहां पर आपका सीट मैट्रिक्स दिया गया है। क्या, जहां पर आपका सीट मैट्रिक्स दिया गया है। वीडियो को ध्यान से देखना, नहीं तो आप नहीं कर पाओगे और कोई ना कोई गलती कर दोगे जिसकी वजह से आपका एडमिशन कैंसिल भी हो सकता है। तो जैसे ही आप नीचे आओगे यहाँ पर आपको common paramedical entrance test CPET का दिख जाएगा। सीट मैट्रिक्स राउंड वन पे जैसे ही आप क्लिक करोगे, और ध्यान देना ये जो कलर्ड बॉक्सेस में आ रहा है हल्का सा ब्लूइश टाइप में, ये government colleges की लिस्ट है, सिटी वाइज है यहाँ पे देख सकते हो। और जहाँ पर बैकग्राउंड वाइट हो जाएगा ये सारे के सारे private medical college, private nursing colleges हैं, प्राइवेट paramedical कॉलेजेस हैं, इतने सारे कोर्सेज यहाँ पे और कॉलेजेस के साथ लिस्ट दिए गई है। तो देखो अगर आपको पता करना है कि कोई किस कॉलेज में क्या किस कॉलेज में कौन सा कोर्स है, तो मैं आपको बता दूं, आप यहाँ पे देख पाओगे कि जैसे कि सबसे पहले हम ले ले UP faculty of paramedical sciences UP U M S जो कि सैफई में यानी कि इटावा डिस्ट्रिक्ट में उपस्थित है, उसमें आप देख पाएंगे bachelor of science in medical laboratory यानी कि बी एम एल टी जिसे हम बोलते हैं, ये चीज़ यहाँ पर अवेलेबल है और वो इटावा में है, गवर्नमेंट कॉलेज है, उसमें अनरिजर्व्ड 24 सीटें हैं, 6 ई डब्ल्यू एस हैं, 16 ओ बी सी हैं, 1 एस टी है, 13 एस सी है, टोटल 60 सीटें हैं। इस तरीके से आप देख पाओगे किस कॉलेज में सीटें कितनी हैं और कौन कौन से कोर्सेज अवेलेबल है। जैसे यहाँ पर फैकल्टी ऑफ paramedical साइंसेज देखेंगे, यूपी यूएमएस में देखेंगे बैचलर ऑफ ऑप्टोमेट्री, क्या बैचलर ऑफ ऑप्टोमेट्री यानी कि इसमें आंखों आंखों की स्टडी की जाती है, आंखों के बारे में पढ़ाया जाता है, उसके डिप्लोमा का सर्टिफिकेट आपको मिलेगा। इसमें आगे चल करके आपको बी आर आई टी का देखने को मिलेगा, bachelor of science in radiological and imaging techniques जो कि सैफई में ही अवेलेबल है। फिर मतलब कोर्स वाइज सारा सारा लिखा है, यहाँ पे कॉलेज कोड भी लिखा है। और देखो अब दूसरी चीज़, बच्चों का एक डाउट होगा, हमें सर नहीं पता कि कितनी फीस लगेगी कितनी नहीं लगेगी। आप यहाँ पे fee structure पर क्लिक करोगे तो आपकी सारी पूरी पूरा पूरा जितना पूरा कोर्स का है सारा फीस कैलकुलेट करके यहाँ पे दिखाओगे। जैसे यहाँ पे देख सकते हो one ten hundred thousand one lakh, एक लाख एक सौ पचास रुपये पूरा आपका ये सब sport fees, computer fees, electricity fees, पूरा का पूरा जितना बड़ा आपका कोर्स है पूरे कोर्स की फीस आ जाएगी। सेमेस्टर ईयर वाइज आएगी, फर्स्ट ईयर में वगैरह वगैरह, सेकंड ईयर में वगैरह वगैरह, जो भी थर्ड ईयर में फोर्थ ईयर में टोटल फीस जितनी होगी उतनी करके आ जाएगी। चाहे आप गवर्नमेंट का चेक करना चाहो चाहे प्राइवेट का करना चाहो, इस तरीके से आप चेक कर सकते हो। क्या इस तरीके से आप चेक कर सकते हो। अब मैं बताऊं कि आपको कैसे चूज करना है अपना कॉलेज। अब देखो कोर्स चूज करने के लिए आपको पहला वाला वीडियो देखना पड़ेगा जो हमने पहले बना के रखा है, ठीक है। क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले Preference List बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको ये देखना पड़ेगा, सबसे पहले Preference List बनाने के लिए सबसे पहले आपको अपना कोर्स चूज करना पड़ेगा। क्या कोर्स चूज करना पड़ेगा, सबसे पहले आप यही सिलेक्ट कर लो भैया आपको कौन सा कोर्स करना है paramedical का, ठीक है। सबसे पहले ये चूज करना, जिस तरीके से मैं बता रहा हूँ अगर उस तरीके से आपने किया तो गारंटी है आपको आपका मन चाहा कॉलेज ज़रूर ज़रूर मिल जाएगा। जो कोर्स करना है जिस कॉलेज से करना है वो पक्का मिलेगा, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। सबसे पहले आप अपना कोर्स चूज कर लो, उसके बाद ये देखो वो जो कोर्स है किस किस कॉलेज में है, क्या उसके बाद सेलेक्ट करो कॉलेज।
ठीक है, मतलब कॉलेज सेलेक्ट करो, कॉलेज सेलेक्ट करो जिसमें वो स्कोर, जिसमें वो कोर्स है, ये चीज़ देखो। अब वहाँ से आपने कॉलेज की लिस्ट निकाल ली वेबसाइट से, ठीक है। अब उसमें ये देखो जो कोर्स आप करना चाहते हो वो कोर्स कौन कौन से कॉलेजेस में है, उसकी एक पूरी लिस्ट बना लो। अब तीसरे टॉपिक पॉइंट में आप क्या करो, आप एक ऐसी लिस्ट तैयार करो कि कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट में अगर आपको कॉलेज अलॉट हो जाता है तो आप वहाँ पर जा सको। ऐसा ना हो कि आपको आपका वो कोर्स अवेलेबल हो, वहाँ पर आपको मिल जाए, लेकिन आपके घर वाले परमिशन ना दें आपको वहाँ जाने के लिए। इस केस में आपकी सीट खराब हो जाएगी और आपका एडमिशन कैंसिल होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। तो यहाँ पे क्या करो, चूज़ योर सिटी जहाँ आप जा सकते हैं, क्या सिटी जहाँ आप जा सकते हैं, ये चीज़ सेलेक्ट करो। उसके बाद क्या, अब कोशिश करना, मान लो आपको बीएमएलटी करना है, क्या बीएमएलटी करना है, तो उसके लिए मान लो आपको बीएमएलटी करना है, क्या करना है, बीएमएलटी करना है। आपने देख लिया आपके पंद्रह पंद्रह कॉलेजेस में, क्या पंद्रह कॉलेजेस में बीएमएलटी का कोर्स पढ़ाया जाता है, चूज़ कर लिया। और ये देख लिया आपने पंद्रह कॉलेजेस में से सभी कॉलेज टोटल लगभग पाँच जिलों में हैं। ये जो पंद्रह कॉलेजेस हैं सात जिलों में हैं, कुल कितने, सात जिलों में हैं, ठीक है। सात जिलों में से सात जिलों में से ऐसे तीन ही ज़िले हैं जहां पर आप जा सकते हो, बाकी की जगहों पर जाने के आपके घर वाले परमिशन नहीं देते हैं। तो ऐसे केस में आप सिर्फ वही शहरों को चुने जहां पर आपके घर वाले जाने देने की अनुमति देते हैं। उसके बाद उन शहरों में जितने भी कॉलेजेस हैं, क्या जितने भी कॉलेज हैं सबको अपनी Preference List में भरो, चाहे वो प्राइवेट हो चाहे वो गवर्नमेंट हो। सबसे पहले क्या करना, क्या करना, सबसे पहले क्या करना, ऐसे कॉलेज को सिलेक्ट करना जिसमें हाई नंबर ऑफ सीट्स है। क्या हाई नंबर ऑफ सीट्स है। सीट कैसे देखनी है वो मैं बता चुका हूँ, जस्ट अभी थोड़ी देर पहले ही बताया था। वीडियो को रिवर्स करके देख लेना सीट कहाँ से दिखेगी, उसी वेबसाइट पे उसी सीट मैट्रिक्स में साइड में राइट साइड में लिखा होगा सीट्स। तो देखना ऐसा कॉलेज देखना सबसे पहले जिसमें सबसे ज़्यादा सीट्स वैकेंट हो, क्या वैकेंट हो मतलब जिसमें सबसे ज़्यादा सीट हो उसको देख लेना। कैटेगरी वाइज लग रही हो आपकी तो कैटेगरी वाइज देख लेना, क्या कैटेगरी लग रही हो तो कैटेगरी वाइज देख रही हो। और कोशिश करना मैक्सिमम कॉलेज भरना, क्या मैक्सिमम कॉलेज भरो जहाँ तक आप जा सकते हो। और देखो दूसरी चीज़, अगर आपके मार्क्स बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे में भी मैं बता देता हूँ कितने, मैं एक बार थोड़ा सा अपना फ़ोन ओपन करना चाहूँगा। अब देखो बहुत अच्छे में मैं आपको बता दूं कि अगर बहुत अच्छे marks like one category wise मैं बताता हूं, जनरल में अगर आपके 138 नंबर प्लस हैं, ठीक है, और ओबीसी में आपके 132 नंबर प्लस हैं, और वहीं पर एससी में आपके 125 प्लस हैं और एसटी में 120 प्लस हैं, ठीक है, हम्म, इतने प्लस हैं, तो फिर आप कोशिश करना कि सिर्फ government कॉलेज आप भरो सबसे ऊपर। क्या सबसे ऊपर सिर्फ government कॉलेज भरो, क्या सिर्फ government कॉलेज। अब आपको डाउट होगा कि कौन-कौन से टॉप मोस्ट government कॉलेज हैं, मैं उनके बारे में भी आपको बता देता हूं कि भाई कौन-कौन से टॉप मोस्ट government कॉलेज हैं। जैसे आप सबसे पहले प्रायोरिटी फिर देना यूपी यू, यूपी UMS। अगर आपके शहर में ये अवेलेबल है तो बिल्कुल इसी को प्रायोरिटी देना, अगर नहीं है तो फिर जो भी है उसको प्रायोरिटी देना। सेकंड नंबर पे आप झांसी सेलेक्ट कर सकते हो, क्या झांसी सेलेक्ट कर लो। तीसरे नंबर पे, अ, जिम्स नोएडा कर लेना, और चौथे नंबर पे क्या करना आप SGPGI कर लेना, और पांचवें नंबर पे होमी भाभा, ये कॉलेज जो है वो वाराणसी में है, ठीक है। और छठवें नंबर पे नोएडा आप ये सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। अब देखो हो सकता है कुछ बच्चे इटावा में रहते हो तो यूपी में से में कर लेंगे, प्रायोरिटी फर्स्ट नंबर पे वो डालेंगे। कॉलेज बेस्ट यही है, ठीक है। गवर्नमेंट की बात करें यही कॉलेज बेस्ट है। जैसे आप इटावा में रहते हैं तो आप इसको सेलेक्ट कर लेना। अगर कोई बच्चा ऐसा है जो झांसी में रहता है तो सबसे पहले झांसी का कॉलेज सबसे नंबर पहले वन पर डाले, फिर नंबर, जैसे कि मान लो अगर कोई लड़का झांसी में रहता है तो झांसी वाले कॉलेज को पहले नंबर पर डालेगा, उसके बाद जहाँ पर वो प्रेफरेंस चाहता है, मान लो झांसी का इटावा जा सकता है, इटावा में डाले सेकंड नंबर पर, फिर नोएडा में जा सकता है, नोएडा तीसरे नंबर पे डाले, SGPGI यानी कि लखनऊ जाना जा सकता है तो चौथे नंबर पे डाले। तो जिस शहर में आप रहते हैं उस शहर के कॉलेज को सबसे पहले डालना, उसके बाद जिस शहर में आप जा सकते हो उस कॉलेज को डालना। इस तरीके करके आप government कॉलेज सारे डाल देना। फिर नीचे सात आठ नौ दस जितना मन करे आप प्राइवेट मेडिकल कॉलेज भी डाल देना, क्या डाल देना, चांसेस हैं आपको government कॉलेज मिल जाएगा, ठीक है, गारंटी मिल जाएगा। इतने अगर आपके अच्छे मार्क्स हैं तो कहीं ना कहीं आपको मिल जाएगा। अब कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे जो कह रहे होंगे सर हमारे थोड़े नंबर कम है, क्या हमको वो top most government medical college तो नहीं मिलेगा, लेकिन क्या ठीक ठाक अच्छे मेडिकल कॉलेज मिल सकते हैं जहां पर मैं अपना paramedical का कोर्स कर पाऊँ? जी बिल्कुल, आपके लिए भी है स्कीम, ठीक है। जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी, इन सभी पे हम बात करेंगे कि अगर आपके कितने मार्क्स हैं तो आपको गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज मिल सकते हैं। उसके बाद अगर देखो नंबर कम है तो थोड़ा चांसेस कम रहता है, क्योंकि सबसे पहले उन स्टूडेंट्स को प्रायोरिटी दी जाती है जिनके मार्क्स ज़्यादा होते हैं। क्या होते हैं? जिनके मार्क्स ज़्यादा होते हैं। देखो अगर आपके जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले लिस्ट बनाई थी ये, अगर इनमें से आपके दो चार नंबर आगे पीछे हैं, ज़्यादा नहीं तीन नंबर का डिफरेंस है प्लस माइनस, आपका 136 है, 135 है, 130 है, यहाँ पे 125 है, 118 है, तो फिर कोई दिक्कत नहीं, आप यही फिल कर सकते हो। साथ में ध्यान देना कि आप प्राइवेट मेडिकल कॉलेज को भी फिल कर दो। लेकिन हम कुछ बच्चे और भी होंगे क्या जिनके मार्क्स और ज़्यादा कम होंगे, जैसे कि जनरल कैटेगरी में ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जिनको 115 नंबर आया होगा, या फिर ओबीसी में 110 प्लस होंगे और एससी में 100 नंबर प्लस होंगे और एसटी में 90 नंबर होंगे। ऐसे में वो स्टूडेंट्स क्या करें, सबसे पहले देखो इस इतने में थोड़ा government कॉलेज मिलने के चांसेस बहुत कम हैं, तो कोशिश करना कि आप top most government medical college ना डाल के जो आपके आसपास में थोड़ी लो कट ऑफ वाले कॉलेज हैं, सीट मैट्रिक्स से आप देख लेना, जिनमें ज़्यादा सीटें हों उनको सेलेक्ट करके भरना, चांसेस आपको गवर्नमेंट इतने पे भी मिल जाएगा। अगर नहीं मिलता है तो फिर आप सेकंड राउंड यानी कि मॉपअप राउंड में पार्टिसिपेट करना। मॉपअप राउंड कब होगा, कब से होगा, कितने नंबर वालों को मिलेगा, वो सारी डिटेल चीज़ें आपको इसी चैनल पर मिलती रहेंगी। तो वीडियो को देखने के बाद चैनल को सब्सक्राइब कर लो, अभी कर लो, वीडियो देखने के पहले ही चैनल को लाइक भी कर देना। और दूसरी चीज़, जैसे अब आप government कॉलेज फिल कर लो, उसके नीचे आप कोशिश करना सेकंड नंबर पे प्राइवेट कॉलेज को भी फिल कर देना, क्योंकि गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिला तो प्राइवेट कॉलेज में मिल जाएगा, फीस थोड़ी ज़्यादा रहेगी लेकिन आपका साल भर बाद नहीं जाएगा। फिर भी कोई दिक्कत परेशानी हो, किसी कोर्स पे फुल डिटेल वीडियो चाहिए हो तो आप कमेंट सेक्शन में हमें बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, have a nice day, bye bye.